नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस पे। छंद कंप्लीट हो चुके हैं और जैसा कि मैंने कहा था कि बस राखी की छुट्टी पे ही वो जो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो दो तीन क्लास है वो मैं रिकॉर्ड कर पाऊँगा, उससे पहले टाइम नहीं मिल रहा। ये अपनी रेगुलर क्लासेस जो है आज 82 नंबर क्लास है, ये बहुत अच्छी बात है। और आज का टॉपिक है अपना रस निष्पत्ति। क्या टॉपिक है? रस निष्पत्ति। रस निष्पत्ति ऐसा टॉपिक है जो यूट्यूब पर आ, मतलब काफ़ी जगह पढ़ाया जाता है, नहीं पढ़ाया जाता, कंप्लीट पढ़ाया नहीं जाता, लेकिन ये टॉपिक काम का है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपको एक क्वेश्चन पक्का देगा, चाहे 2nd Grade एग्जाम हो, चाहे फर्स्ट ग्रेड एग्जाम हो, चाहे आप हो सकता है असिस्टेंट प्रोफेसर ही क्यों ना हो। रस विवेचन, हम इससे जो अगला टॉपिक लेंगे वो क्या लेंगे? रस लेंगे। तो रस से पहले रस निष्पत्ति के बारे में जानना पड़ेगा कि रस की उत्पत्ति को लेकर विद्वानों के क्या-क्या मत हैं, सबसे पहले किसने इनके बारे में बताना चाहा, किस प्रकार बताया, क्या कमियां रखी, सबके सिद्धांतों में अंतर क्या है, वो सारी चीजें हम लोग जानेंगे दो क्लास में। तो चलिए देखो, जब रस सूत्र की बात आती है, जब रस सूत्र की बात आती है तो सबसे पहले नाम आता है भरत मुनि का। किसका नाम आता है? भरत मुनि का नाम आता है। और भरत मुनि का एक ग्रंथ है नाट्यशास्त्र। क्या है? नाट्यशास्त्र। भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र में जो रस सूत्र दिया वो इस प्रकार से था, विभावानुभाव व्याभिचारी संयोग आदर्श निष्पत्ति। कुछ लोग इस परिभाषा को रस की परिभाषा समझ लेते हैं। ये रस की परिभाषा नहीं है। कुछ लोग इस रस की जब परिभाषा बताई जाती है वहां पर इस परिभाषा को रस की परिभाषा समझते हैं, ये रस की परिभाषा नहीं है। इसमें ये कह रहे हैं कि विभाव, अनुभाव, व्याभिचारी भाव, इन सब का संयोग, इन सब के संयोग से रस की उत्पत्ति होती है। तो अर्थात विभाव, अनुभाव, व्याभिचारी भावों, व्याभिचारी भावों के स्थायी भाव से संयोग के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, ये कहना चाह रहे हैं। अर्थात भरतमुनि ने यहां रस की परिभाषा नहीं दी है, अपितु रस की निष्पत्ति की जो प्रक्रिया है, मतलब ये, ये रस है, ये रस है, ठीक है। भरतमुनि जो है वो रस को क्या मानते हैं? आस्वाद्य मानते हैं, ठीक है, आस्वाद्य मानते हैं, आस्वाद नहीं मानते हैं। तो जब इनसे पूछा कि रस, तो ये कह रहे हैं विभाव, अनुभाव और व्याभिचारी, यानी वही संचारी भाव वही, इन सब के संयोग से, इन सब के एक प्रोसेस से।
इन सब के एक प्रोसेस से किसकी उत्पत्ति होती है? रस की उत्पत्ति होती है। तो यहां पे ये रस निष्पत्ति बता रहे हैं कि अपितु रस निष्पत्ति की प्रक्रिया का उल्लेख है इस परिभाषा में। भावानुभाव व्याभिचारी संयोग आदर्श निष्पत्ति, हां पेपर में ये आ सकती है, तो इसलिए आपको ये परिभाषा याद होनी चाहिए। ये टॉपिक अपने आप में समझने वाला टॉपिक है। समझना अगर मतलब कुछ शब्दों के अर्थ अगर ढंग से समझ आ जाते हैं तो आप उसको याद कर सकते हो। वैसे बहुत सरल है, ना समझ आए तो बहुत कठिन है। ठीक, वैसे रस का स्वरूप भरत मुनि ने ही सर्वप्रथम रस के स्वरूप पर विचार किया और उन्होंने खुद ने ही एक प्रश्न किया कि रस इति का पदार्थ है, आखिर ये रस क्या पदार्थ है, क्या ये पदार्थ है क्या? रस का इति पदार्थ है, रस इति का पदार्थ है, अर्थात ऐसा क्या पदार्थ है ये रस, क्या चीज है ये रस, है क्या ये? फिर रस के बारे में इन्होंने खुद ने ही उत्तर देते हुए कहा कि आस्वाध्यात इति रस है, आस्वाध्यात इति रस है, अर्थात रस को क्या कहा? आस्वाध्य, आस्वाध्यवातः इति रस है, अर्थात रस में आस्वाद प्रदान करने के गुण होते हैं। यह परिभाषा बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे? देखो, इसमें इस परिभाषा में क्या किया इन्होंने, ये कह रहे हैं कि रस क्या करता है? आस्वाद प्रदान करने। भाई रस में आस्वाद, आस्वाद क्या होता है? आस्वाद का मतलब आप यूं लो, मेरे लैंग्वेज में लो, आनंद। क्या होता है? यानी ये कहना चाहते हैं कि रस में आनंद प्रदान करने के गुण होते हैं। इसका मतलब तो यह हुआ कि रस आनंद नहीं है, यानी रस खुद आनंद नहीं है, बल्कि रस में तो आनंद प्रदान करने के गुण होते हैं। यानी इसका मतलब यह हो गया कि रस और आनंद दोनों अलग-अलग चीज हैं, दोनों क्या हैं? अलग-अलग चीजें, इसलिए वह रस कहा जाता है। तो यहां पे एक बात क्लियर हुई कि भरत मुनि ने रस को आस्वाद न मानकर, आस्वाद न मानकर क्या माना है? आस्वाद्य माना है, अर्थात रस को एक वस्तु मान लिया। ये बहुत बड़ी बातें हैं, समझ जाओगे तो बहुत बहुत आनंद आएगा। देखो, सास भी कभी बहू थी, ठीक नहीं थी? बोला गुरुजी बिल्कुल थी। आप भी कभी सास बनोगी, बनोगे कि नहीं बनोगे? बिल्कुल गुरुजी बनेंगे। सेम ऐसे ही हर अध्यापक भी कभी शिष्य था। हम भी जब इस चीज को पढ़ते थे तो रस टफ लगते थे, झूठ बात नहीं बोलूंगा। फिर क्यों टफ लगते थे? बोला कभी पढ़ा ही नहीं। सर पढ़ा क्यों नहीं? क्यों कभी अच्छा मैटर मिला ही नहीं। अच्छा मैटर क्यों नहीं मिला? क्योंकि बस हम भी कोचिंगों के नोट्स के पीछे भागते रहते थे। तो सर को, हाँ, जिस प्रकार से शिष्य को ज्ञान प्राप्त होने के लिए उसे अच्छे गुरु की आवश्यकता होती है, तो कभी ना कभी लगातार ढूंढने से, तो मोको कहां ढूंढते है बंदे, मैं तो लगातार ढूंढने से ईश्वर मिल जाता है, तो गुरु क्या चीज है। हालांकि गुरु बड़े माने गए। तो वैसे ही जब अच्छे गुरु मिले तब समझ में आया, अच्छी किताबें मिली, अच्छी किताबें ही अच्छा गुरु है यूं समझ लो। रस को पढ़ा, समझा, एक एक शब्द पे गए, तब पता चला अच्छा आस्वाद और आस्वाद्य में अंतर है। रस से संबंधित जो प्रश्न आता है पेपर में वो थ्योरिकल आता है, सीधा रस बहुत कम पूछते हैं, थ्योरिकल। वहां पर वो दे देंगे कि भरत मुनि ने रस को आस्वाद माना है, जबकि माना क्या है, ठीक है। इस प्रकार भरत मुनि के अनुसार रस नाटक का वह तत्व, इस बात को देखो इन्होंने क्या मान लिया, एक तत्व, एक पदार्थ मान लिया रस को। रस नाटक का वह तत्व है जो कि सहृदय को, ध्यान से समझना, आस्वाद प्रदान करता है। मतलब रस अलग चीज है जो उनको क्या देता है, आनंद प्रदान करता है। यानी ये और ये दोनों चीजें अलग बता दी भरत मुनि ने। आज की क्लास में अगर आपको ये एक ही बात पता चलती है ना कि भरत मुनि ने रस और आस, आस्वाद को अलग-अलग माना है, तो समझ लो आज की क्लास की वैल्यू हो गई, मतलब आज की क्लास की जो है, आज की क्लास सार्थकता सिद्ध हो गई, अगर ये आप में से बहुत से स्टूडेंट्स को पता लग जाता है तो। सहृदय को आस्वाद प्रदान करता है, जिसके आस्वाद से वह हर्षित हो जाता है। और व्यक्ति को जब आनंद प्राप्त होता है तो व्यक्ति हर्षित तो होता ही है, व्यक्ति हर्षित तो होता ही है। भरत मुनि का एक मत है कि रस, मतलब भरत मुनि का मत, मतलब रस सूत्र की विभिन्न आचार्यों ने व्याख्या की है, किंतु सबसे पहले हमें भरत मुनि के मत को जानना जरूरी होता है। क्यों जरूरी होता है? क्योंकि वो बात है ना कि कई बार हम हमारे आसपास कोई, जैसे मान लो कोई भी एक्स वाई जेड व्यक्ति होता है, हमें बुरा लगता है। जैसे हमें कई बार पापा की बातें बुरी लग जाती है, हमें किसी टीचर की बातें बुरी लग जाती है। तो होता क्या है कि पापा की या टीचर की बातें बुरी लगती है, लेकिन जब हम और ज़्यादा आगे परिस्थितियों में जाते हैं तब हमें लगता है कि यार पापा बुरे नहीं थे, पापा तो अच्छे थे, वो तो बहुत ज़्यादा बुरे हैं। सेम ऐसी ही चीज़ है, आपको आगे वाले मत एकदम कठिन लगेंगे या मान लो जैसे भी लगेंगे, तब आपको पता चलेगा कि भरत मुनि के मत को जाना तब वो समझ आए। अगर सीधा ही वो पढ़ना शुरू कर देते तो समझ नहीं आता भरत मुनि ने क्या कहा। अब भरत मुनि को समझ लिया तब पता चलेगा आगे कि अच्छा भट्टनायक, भट्टलोलट, शंकुक और अभिनव जो है इनको, अभिनव गुप्त को पढ़ेंगे तब पता चलेगा अच्छा इनमें ये है, क्यों है ये। सीधा सीधा कंपेयर करते चलेंगे किससे, भरत मुनि से, समझ रहे हो। इसलिए भरत मुनि को जानना। अच्छा भरत मुनि क्या कहता है, या ये पॉइंट्स में देखते हैं। भरत मुनि के अनुसार रस आस्वाद्य होता है। रस क्या होता है? आस्वाद्य होता है, आस्वाद नहीं होता। पहली बात।
यानी दोनों अलग अलग चीज बता दी। ये आस्वाद्य क्या है, मतलब एक तरह से ये वस्तु है, और ये क्या है, एक तरह से भाव है। यानी इन्होंने रस को ही अलग अलग बता दिया। तो ये मुझे जहां तक रस अपने में कोई अनुभूति नहीं है, बिल्कुल रस को हम आनंद या अनु, अनुभूति, रस ये कहते हैं अनुभूति नहीं है, ये अनुभूति का विषय है। मतलब ये एक सब्जेक्ट बता दिया इसको, रस को क्या बता दिया, एक विषय बता दिया। भाई विषय का मतलब क्या हुआ, ये जो मुझे अनुभूति हो रही है वो इस विषय के कारण हो रही है, मुझे जो आनंद आ रहा है वो इस बोर्ड के कारण आ रहा है। तो यानी बोर्ड क्या है, रस, अनुभूति अलग है। मुझे जो अनुभूति हुई उसका कारण क्या है, बोर्ड। तो कुल मिला के उन्होंने अनुभूति का विषय बता दिया, यानी अनुभूति का एक तरह से क्या बता दिया, कारण बता दिया। बोला रस क्या है, बोला अनुभूति का कारण है, अनुभूति का सब्जेक्ट है, विषय है। रस विषय नहीं, विषयगत न होकर विषयगत है। ये तो बात यहां पे यही तो बात बोल रहा है कि रस विषयगत नहीं है बल्कि खुद विषय है। आगे कहते हैं कि स्थायी भाव ही विभावादि के संयोग से, जो स्थायी भाव ने विभाव अनुभाव व्याभिचारी संयोग आदर्श निष्पत्ति, स्थायी भाव जो होते हैं वही विभाव आदि के संयोग से, कौन, स्थायी भाव, ये क्या करते हैं, वो विभाव अनुभाव उन सबके संयोग से रस रूप में परिणत हो जाता है। तो ये बात उन्होंने बोली है कि रस क्या है, उन्होंने बोली है कि इन सब के संयोग की प्रक्रिया से रस उत्पन्न होता है। इस ये सब प्रोसेस करेंगे, मिलजुल कर एक आ, मतलब एक प्रक्रिया होगी, उस प्रक्रिया के बाद जो चीज उत्पन्न होगी वो क्या होगा, रस होगा। रस का मूल आधार स्थायी भाव को बताया इन्होंने। क्या बताया, बोला ये रस है ना, ये क्या है, ये मूल स्थायी भाव है। ये मूल आधार क्या होता है, स्थायी भाव। और यही स्थायी भाव एक समय बाद क्या होते हैं, जो रस नहीं, मतलब जो स्थायी भाव है उनको रस नहीं माना, बोलते हैं स्थायी भाव रस है ही नहीं। इन्होंने स्थायी भाव को रस माना ही नहीं है। उन्होंने कहा किंतु यही विभावादि के संयोग से रस रूप में बदलता है। स्थायी भाव, इन्होंने क्या कह दिया कि स्थायी भाव जो है, स्थायी भाव ये रस नहीं है बल्कि एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया के बाद रस में बदलते हैं। रस में क्या करते हैं, बदलते हैं। स्थायी भाव रस नहीं है बल्कि एक प्रोसेस के बाद, प्रोसेस क्या है, विभाव अनुभाव, इनके साथ पर, स, क्या करते हैं वो, स से नाम भूल गया मैं, संयोग, इनके संयोग से एक प्रोसेस होता है, उससे उत्पन्न होता है रस। तो यहां पे इतनी बातें कहते हैं। फिर इन बातों का एक सार रूप में क्या आता है कि किसका स्थायी भाव रस रूप में बदलता है। हाँ, एक प्रश्न है कि आखिर ये जो स्थायी भाव, मतलब किसका स्थायी भाव रस रूप? भाई देखो, स्थायी भाव होता है वो आक, वो वो रस रूप में बदलेगा, वो रस में परिणत होगा, ठीक है। लेकिन ये स्थायी भाव है ना, ये है किसका? पाठक का है या किसका? ये उस सहृदय व्यक्ति का है, या ये कवि का स्थायी भाव है, या नायक का स्थायी भाव है? इस प्रश्न का उत्तर देते हुए खुद के लिखते हैं, इस प्रश्न का उत्तर देते हुए खुद लिखते हैं कि नायक का स्थायी भाव ही रस रूप में बदलता है। नायक कौन है? यह बहुत बड़ी बात है। नायक यानी जो मंच पर मंच पर अभिनय कर रहा है वो है नायक, और उसमें जो स्थायी भाव है वही रस रूप में बदल रहा है, जो उस लोक सामान्य, लोक सामान्य कौन? सहृदय, उस लोक सामान्य का प्रतिनिधित्व करता है। ये बात कहते हैं, कौन कहते हैं? भरतमुनि कहते हैं कि रस जो स्थायी भाव बदलता है रस के रूप में, वो स्थायी भाव किसका है? कवि का, सहृदय का, नायक का। तो खुद ही कहते हैं कि नायक का स्थायी भाव रस रूप में बदलता है। पॉइंट बनता है कि किस विद्वान ने नायक के स्थायी भाव को रस रूप में बदलते हुए बताया, तो वो भरतमुनि है। तो ये पहले हमने जाना कि आखिर भरतमुनि के विचार रस के बारे में क्या है। देखो टॉपिक जो है ना वो समझने लायक टॉपिक है, और टॉपिक में ये स्टार्टिंग थोड़ा सा टफ चलता है, यानी आज कल परसों तीन क्लासें इंपॉर्टेंट है। एक बड़ी बात बताता हूं, जिसने ये तीन क्लासें नहीं देखी ना, उसके आगे वाली लगभग तीन क्लासें समझ ही नहीं आएगी। इसलिए ये तीन क्लास आपके आगे की रूपरेखा तैयार करेगी। बहुत बढ़िया सही बात बता रहा हूं। जिस बंदे को नहीं पता चलेगा विभाव क्या है, विभाव का मतलब होता है कारण, हमारे हृदय के अंदर जो कारण मतलब जो भाव उत्पन्न होते हैं उसके पीछे कारण क्या है, विभाव, अनुभाव, जो सारे चेष्टाएं, जो चेष्टाएं हैं, अनुभाव, संचारी भाव जिन्हें व्याभिचारी भाव कहा जाता है, और फिर स्थायी भाव। तो जिन्हें विभाव अनुभाव ही समझ नहीं आएगा, आलंबन उद्दीपन समझ नहीं आएगा, कायिक वाचिक आहार्य और सात्विक भाव समझ नहीं आएंगे, वो कैसे रस पढ़ लेगा? तो ये तीन क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट है। भले ही आपको ये बोरिंग लगे तो दो बार देखो, क्योंकि जिस चीज को प्राप्त करने में हमें दस-दस साल लग गए, वो चीज आपको आधे घंटे में प्राप्त हो असंभव है। हाँ, वो चीज हम इस प्रकार से प्रस्तुत कर रहे हैं कि वो आपके आधे घंटे की जगह दो या तीन बार रिवीजन करते ही आपके दिमाग में सेट हो जाए। क्योंकि हमें पता है कि अगर हमें इस तरीके से पढ़ाया जाता तो शायद हम जब जॉब लगे उससे भी दो साल पहले लग जाते।
शिक्षा क्या है, आपने कभी सोचा है शिक्षा है क्या? शिक्षा एजुकेट, एजुकेशन, एजुकेट सबसे बनी है शिक्षा। क्या मतलब होता है शिक्षा का? शिक्षा का मतलब होता है अंदर से बाहर लाना। शिक्षक को एक माली के रूप में दिखाया गया कई बार कि शिक्षक एक माली है। शिक्षा का मतलब होता है अंदर से बाहर लाना। बात समझ रहे हो? अंदर से बाहर लाना। आपके अंदर टैलेंट छिपा है और उस टैलेंट को बाहर लाने का प्रयास एक शिक्षक करता है। लेकिन जिस व्यक्ति के अंदर कुछ छिपा हुआ ही नहीं है, यानी वो न तो इच्छाएं हैं उसमें, ना पढ़ने की ललक है, ना पढ़ने के, ना वो मेहनत करना चाहता है, ऐसे व्यक्ति के अंदर से कुछ भी नहीं लाया जा सकता। वो बाहर से एक पौधे के रूप में जरूर दिखाई दे रहा है, लेकिन उसके अंदर जड़ें ही नहीं है, और जिसके अंदर जड़ें नहीं होगी वो पनपेगा कभी नहीं। तो इसीलिए अपने आप को पहले प्रिपेयर करो कि हाँ मुझे पढ़ना है, समझ नहीं आ रही, तो मेहनत एक बहुत बड़ी चीज है। मेहनत से आदमी फर्स्ट रैंक भी ला सकता है। दिमाग, मान लो दिमाग नहीं, नहीं दिमाग तो है, आप टाइम पे रोटी खाते हो, टाइम पे उठते हो, टाइम पे सोते हो, आपको पता है कि जयपुर जाना है तो कौन सी बस पकड़नी है, दिमाग तो है। फिर भी आप अगर समझ नहीं आ रहे, इसका मतलब आप आज तक सही ढंग से पढ़े नहीं थे। अब अगर सही ढंग से पढ़ोगे तो भी समझ आ जाएगा। और अगर आपने एक क्लास में यह सोच लिया कि अरे क्या है ये भट्ट लोल्लट, ये आचार्य शंकुक वगैरह, मेरे तो समझ नहीं आ रहा, साइड हो जाओ भाई, फिर आप कंपटीशन के लायक नहीं हो। लेकिन मैं जहां तक समझता हूं ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा। तो आपको इस चीज को तीन क्लासेस आपको बहुत गौर से देखनी है। रस सूत्र के व्याख्याता आचार्यों में इन चार का विशेष योगदान है। भरतमुनि के रस सूत्र में संयोग और निष्पत्ति शब्द की व्याख्या अपेक्षित थी। आखिर भरतमुनि के जो रस और निष्पत्ति, इसकी व्याख्या भी तो करते कि आखिर भरतमुनि ने रस और निष्पत्ति के माध्यम से कहना क्या चाहा है, कहना क्या चाहते हो। इस रस सूत्र के प्रमुख व्याख्याता आचार्य चार हैं, भट्ट लोल्लट, आचार्य शंकुक, भट्ट नायक और आचार्य अभिनव गुप्त। ये चार हैं। इन चार को पढ़ लिया, उसे ये पता चल गया, उसे क्या पता चलता है, सिर्फ एक ही चीज का पता चलता है और वो है रस क्या है। ये पता कब चलेगा? इन चारों को पढ़ने के बाद। रस टॉपिक तो बाद में शुरू होगा, इन चार को पढ़ने से इतना सा पता चलेगा रस है क्या, आस्वाद्य है या आस्वाद है। तो ये चारों ने क्या किया, चार सिद्धांत दिए। इन चारों में से प्रश्न आते हैं ना, उसमें 90% प्रश्न इसी चार लाइन से आ जाते हैं कि निम्न में से कौन सा वाद किसका है या मिलान करो, इस 90% प्रश्न यहीं से आ जाते हैं। तो भट्ट लोल्लट, उनका मानना है कि रस की क्या होती है, उत्पत्ति होती है, और इसमें क्या होता है, नायक पर मुख्य पात्र का आरोप किया जाता है, इसलिए इसका नाम आरोपवाद है। तो भट्ट लोल्लट उत्पत्ति और आरोप, किसी भी चीज की अगर उत्पत्ति होगी तो उस पर आरोप तो लगेगा ही लगेगा। तो भट्ट लोल्लट ने उत्पत्तिवाद और आरोपवाद नाम से एक सिद्धांत दिया, इसकी व्याख्या पढ़ेंगे अभी हम, समझ के बाद ये याद रखना पड़ेगा। शंकुक का है अनुमितिवाद। क्या है? अनुमितिवाद, ये शंकुक का है। भट्टनायक का है भुक्तिवाद या भोगवाद। नाम से आपके मन में क्यूरियोसिटी आनी चाहिए, एक कुतूहल आना चाहिए कि आखिर क्या है इनमें, क्या है भुक्तिवाद, क्यों कहा गया इसे भुक्ति, क्यों कहा गया इसे भोग। अभिनव गुप्त ने जो दिया था अभिव्यक्तिवाद कहा जाता है। अब इसको समझिए, याद क्यों करना है, अभी से अभी को जोड़ दो बस, ये तो इसी का है। भट्टनायक को भुक्तिवाद भोगवाद, जो भ भ वाले जो है ना वो भट्टनायक के हैं, और किसी में भ भ नहीं है। अनु है वो शंकु का है, और उत्पत्ति आरोप जो है वो भट्ट लोल्लट का है। याद रहेगा, ऐसी भी बात नहीं है। मेन चीज क्या है, मेन चीज आपके समझ में आनी चाहिए। अगर आपके समझ आ रहा है तो बहुत बढ़िया बात है। अब देखो बहुत आराम से समझेंगे। भट्ट लोल्लट का उत्पत्तिवाद समझ लेते हैं, क्या है ये। पहले प्रश्न ये उठता है कि रस सूत्र के प्रथम व्याख्याता आचार्य कौन है, तो वो भट्ट लोल्लट है। कौन है? भट्ट लोल्लट है। इनके मत के दूसरे नाम है उपचयवाद। क्या नाम है? आरोपवाद। और तीसरा क्या था? उत्पत्तिवाद। क्या है? उपचयवाद, आरोपवाद, उत्पत्तिवाद, ये तीन इनके नाम हैं। भट्ट लोल्लट के अनुसार अब देखना, अब समझना भट्ट लोल्लट क्या कहते हैं, रस क्या चीज है, ध्यान से समझना। और ऐसे टॉपिक पढ़ते समय अगर आपके आसपास बच्चे शरारत कर रहे हैं या आप जो भी महिलाएं बहनें जो बच्चों को खाना खिला रही है, जो रसोई में काम करते हुए समझ रही हैं, मैं कहूँगा फालतू ऐसे काम उल्टे काम मत करो, क्योंकि कल को गैस सिलेंडर पे काम करते समय ऐसी चीज़ों पर ध्यान, क्योंकि ये तो एकाग्रता मांगते हैं, ठीक है ना, इसलिए थोड़ी सी सेफ्टी भी जरूरी है। कई बार कुछ क्लासेस को आप चाहे बाद में देख लो, मैं मना नहीं करता कि हर वक्त लाइव आओ, लाइव तो कभी कभार आ जाया करो अगर आपकी इच्छा हो, लेकिन लाइव रहोगे ज़्यादा अच्छा रहता है। तो कुल मिला के नौ बजे तक वैसे काम हो जाता है, तो ऐसे टॉपिक पर थोड़ा समय देना पड़ता है, इसलिए ध्यान से समझ देना। भट्ट लोल्लट कहते हैं कि रस की उत्पत्ति होती है। क्या होती है? रस की उत्पत्ति होती है। भरतमुनि ने क्या कहा था कि संयोग से, प्रोसेस से रस उत्पन्न होता है, यही बात कह रहा था। चलिए, उत्पत्ति के लिए कारण, कारण कौन से? विभाव, अनुभाव और संचारी। मतलब विभाव मतलब कारण हो गए, कार्य अनुभाव, सहकारी कारण यानी उपकरण से उत्पत्ति संभव होती है। मतलब वही बात कह दी कि संयोग से, इन सब की प्रोसेस से, प्रक्रिया से क्या होती है, रस की उत्पत्ति होगी है। यानी कहीं ना कहीं इन्होंने भरतमुनि का समर्थन कर ही दिया है एक तरह से इनडायरेक्टली।
स्थायी भाव ही परिपक्वता को प्राप्त होकर रस कहलाते हैं। उसने भी क्या कहा था कि स्थायी भाव ही रस में परिवर्तित होते हैं। स्थायी भाव रस नहीं है, स्थायी भाव ही रस में परिवर्तित होते हैं। ये बात बोली थी उन्होंने? बिल्कुल सर बोली थी, बिल्कुल सर बोली थी। देखो इससे मैंने कहा ना भरतमुनि को पढ़ोगे ना तो आगे वाले बहुत इजी में क्लियर होंगे। तो स्थायी भाव ही परिपक्वता को प्राप्त करके रस कहलाता है, ये बात भट्ट लोल्लट कहते हैं। विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों के संयोग से स्थायी भाव उपचित, मतलब उपचित, देखो ये इसका नाम उपचयवाद रखा, उपचय का अर्थ होता है परिपक्व, है ना, तो इसीलिए उपचित, उपचित का कारण ही इसका नाम क्या रख दिया, उपचयवाद रख दिया। तो ये लो साहब हमें पता चल गया इसका नाम क्या रखा, उपचय रखा है। तो के संयोग से होकर रस कहलाते हैं। तो तीनों बातें वही जो किसने कही, भरत मुनि। तीनों बातें वही जो कही किसने, भरत मुनि ने कही। समझ गए बात? आगे देखो, रस अनुकार्य में होता है, यानी कार्य के पीछे पीछे होता है। अर्थात रस मूलतः, समझना इस चीज को, रस मूलतः। हाँ, एक चीज मुझे याद आ गई, कई स्टूडेंट बोलेंगे सर ये आपके नोट्स में नहीं है, बोलोगे? देखो कई चीजें नोट्स में नहीं है, तो उसके लिए आपको बहुत जल्द बुक मिल जाएगी, क्योंकि अगर मैं ये सोचूंगा कि यार स्टूडेंट फालतू है ना, बोलेंगे सर ये चीज नोट्स में नहीं है, नोट्स दो, नोट्स दो, तो मरने दे, अपने ये चीजें बताते ही नहीं है, अपने जो नोट्स में वो पढ़ा के निकी करते हैं, है ना, तो वो गलत हो जाएगा। वो मैं अपने साथ ही गद्दारी कर लूंगा, क्योंकि मेरा शौक है अच्छा पढ़ाना, तो मैं अपने साथ गद्दारी कर लूंगा। तो इसलिए अगर कोई चीज नोट्स में नहीं है तो घबराओ मत, आप तक मैं कंटेंट पहुंचा दूंगा, बस इतना मान लो। इसलिए मुझे बार बार Whatsapp पे इस चीज का मैसेज मत करना कि सर नोट्स नहीं है। मैं पहले ही क्लास में बोल रहा हूं कि ये चीज मुझे लगी कि पहले आपको रस से पहले कुछ और समझाया जाए, तो मैं एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूं ना, उसका मुझे गुण दो दो तो बुरा ही मत करना। बस साफ सीधी बात है कि सर ये नोट्स में आपने दिया नहीं, हर चीज नोट्स, नोट्स के हिसाब से होती है, उस वक्त नहीं लगा कि नोट्स में, लेकिन अब लगा कि आपको पढ़ाना चाहिए, तो इस बात को समझना प्लीज, है ना। चलिए, तो रस अनुकार्य में होता है। अब इसको समझो क्या कहता है ये, कि जैसे राम आदि मूल पात्र, मतलब जैसे हम मान लो किसी रामायण का मंचन हो रहा है, रामायण का कोई मंचन हो रहा है, अब इसके जो मूल पात्र हैं वो मूल पात्र कौन है, वो हैं राम, सीता, है ना, लक्ष्मण, ये क्या हैं, ये मूल पात्र हैं। है कि नहीं है मूल पात्र? बोला गुरुजी बिल्कुल है। ठीक है, अब यहां पे मूल पात्र है।
एक सेकंड, ये कॉल डिस्टर्ब कर रहे हैं, इसको साइलेंट कर दूं मैं। हम्म, तो अब जैसे इनका मंचन कर रहे हैं वो क्या है, वो नायक, कोई नायिका है, यानी कह सकते हैं कि वो पात्र हैं, सिंपल से है ना। तो मूल पात्रों में रहता है, मतलब देखो रस कहां रहता है, रस रहता है मूल पात्रों में। रस किसके अंदर है, रस इनमें है, इनमें मतलब इन मूल पात्रों में है रस है, ठीक है। अब क्या हुआ, रहता है, पर दर्शक जो होता है वो अभिनेताओं पर राम आदि का आरोप करते हैं। अब जो दर्शक है, ये जो दर्शक है ये क्या करता है, इनको, इनको क्या मान लेता है, राम सीता, ये इन्हीं को राम सीता मान ले रहा है। किसको, नायक और नायिका को भी क्या मान लिया, राम सीता मान लिया। और क्या कर दिया, आरोप, मतलब राम सीता का आरोप किन पे लगा दिया, नायक नायिका पे। इसीलिए इसका एक नाम और भी है, आरोपवाद। उत्पत्तिवाद तो है ही, एक ना, नाम क्या है, आरोपवाद, है ना, आरोप कर लेता है। अतः अभिनेता नायक में भी गौण रूप में रस रहता है। मतलब यह कहता है कि रस जो है वो इनमें है, मगर गौण रूप में, गौण रूप में रस जो होता है वो जो पात्र होते हैं, जो अभिनय, अभिनय करने वाले पात्र होते हैं उनमें भी रहता है। इसी कारण लोल्लट ने, लोल्लट के मत को भी गौण रूप से रस, ये क्या है, इसी कारण लोल्लट के मत को भी गौण रूप से रस रहता है। ये लाइन यहाँ कुछ एक सेकंड देखने देना मुझे, हम्म, क्या कह रहा है, हाँ, इसी कारण ये लाइन रिपीट हो गई, इसी कारण को भी आरोपवाद कहा जाता है, आरोपवाद कहा जाता ही। इसी कारण देखो ये दो बार आ गई, ये लाइन गलत हो गई, यहां पे इसको काट देते हैं। इसी कारण लोल्लट के मत को भी क्या कहा जाता है, आरोपवाद कहा जाता है। बात समझ आई कि नहीं आई? रस अनुकार्य में होता है, जो भी मूल पात्र होते हैं, जैसे रामायण का आंसर, रस उनमें रहता है, मूल पात्रों में रस रहता है। लेकिन दर्शक क्या करता है, जो उसका अभिनय कर रहे हैं, उनका अभिनय कर रहे हैं, राम के सीता का रोल कर रहे हैं, अभिनय दर्शक होता है ना, उन्हीं को राम मान लेता है। ओ हो हो, रोता कौन है, वो बच्चा रो रहा है कृष्ण बन के, रो कौन रहा है, बच्चा रो रहा है। या बच्चा नटखट कृष्ण भगवान जो हैं वो बना हुआ, कृष्ण भगवान बना हुआ बच्चा।
खेल रहा है, हंस रहा है, उछल कूद कर रहा है, माखन खा रहा है, और माता यशोदा उनको देख के ऐसे गुस्सा कर रही है कि तू रुक जा रुक जा। जो दर्शक है वो क्या कर रहे हैं, वो उन्हीं को यशोदा और कृष्ण समझ रहे हैं, जबकि वो क्या है, वो तो पात्र हैं, मूल पात्र थोड़ी हैं, वो तो अभिनय कर रहे हैं सिर्फ। लेकिन दर्शकों ने उन मतलब जो रस की उत्पत्ति उन रियल में होनी चाहिए थी, वो रस की उत्पत्ति वो कहां कर रहे हैं, उन पात्रों से कर रहे हैं, आनंद ले रहे हैं। तो इसी कारण से जब मूल पात्रों का आरोप नायक नायिका पे कर दिया जाता है तब वहां पे आरोपवाद होता है। इसीलिए इस जो भट्ट लोल्लट का जो वाद है इसे आरोपवाद भी कहा जाता है, उत्पत्तिवाद को। समझे बात को? संयोग क्या है? संयोग के बारे में बात आती है कई बार कि ये बार बार सर संयोग शब्द आ रहा है, क्या है ये संयोग? संयोग एक मिश्रित प्रक्रिया है। मैंने इतनी देर से मैंने प्रोसेस प्रोसेस बोल रहा हूं, वो क्या है? यही तो है, एक मिश्रित प्रक्रिया है। मम्मट ने, मम्मट ध्यान रखना है, मम्मट मम्मट ने भट्ट लोल्लट के मत की व्याख्या कर दे। अब देखो भरतमुनि की व्याख्या की एक तरह से भट्ट लोल्लट ने वही बात, सेम बात बोल रहा है। मम्मट ने भट्ट लोल्लट को पूरा ढंग से समझाना चाहा कि आखिर तू कहना क्या चाह रहा है। वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि भट्ट लोल्लट के अनुसार विभाव और स्थायी भाव के बीच जनक जन्य संबंध है। जनक मतलब जन्य, विभाव क्या मतलब कारण है, और जन्य कारण से कुछ कोई चीज हुई है, वो उत, उस चीज की उत्पत्ति हुई है। तो इन दोनों में विभाव और स्थायी भाव में भट्ट नायक ने क्या माना है? जनक जन्य संबंध माना है। समझ गए बात? अनुभाव, देखो विभाव अनुभाव संचारी भाव, आपने वो परिभाषा पढ़ी, विभाव अनुभाव संयोग आदर्श निष्पत्ति, विभाव अनुभाव संचारी भाव, इन तीनों की अलग से व्याख्या की। किसने? मम्मट ने। विभाव का स्थायी भाव से संबंध बताते समय बोला कि ये जनक जन्य है। अनुभाव का स्थायी भाव से संबंध बताते हुए क्या बोला? ये गमक गम्य है। संचारी भाव का स्थायी भाव संबंध बताया, बोला ये पोषक पोष्य है। पोषक मतलब देखो संचारी भाव क्या करते हैं, इनको पोषण देते हैं, इनको क्या देते हैं? पोषण, मतलब इन्हें परिपक्व करते हैं, और परिपक्व करके ये क्या हो जाते हैं? नष्ट हो जाते हैं, परिपक्व करके नष्ट हो जाते हैं, इसीलिए पोषक पोष्य। तो विभाव अनुभाव और संचारी भावों का स्थायी भाव से संबंध क्या है? विभाव का स्थायी भाव जनकजन्य है, विभाव का अनुभाव से गमक गम्य है, और विभाव का संचारी सॉरी अनुभाव का स्थायी भाव से गमक गम्य है, और संचारी भाव का स्थायी भाव से पोषक पोष्य संबंध है। ये लो साहब सर, में पांचवा पॉइंट भी आपने बढ़िया तरीके से समझा दिया है ना। पोषक पोष्य मतलब उन स्थायी भावों का पोषण करता ही है। अरे ये सारी चीजें दोबारा आएगी उदाहरणों के रूप में। रस पूरा क्या है? देखो रस निष्पत्ति क्या है, डेफिनेशंस का एक मतलब एक रूपरेखा है डेफिनेशन की। लेकिन रस क्या है? रस इसको समझाने के लिए बार बार उदाहरण दे देकर समझाएगा कि कौन सा पोषक है, कौन सा पोष्य है, कौन सा जनक है, कौन सा जन है। अब बात है संयोग। संयोग का अर्थ होता है उत्पाद्य और उत्पादक संबंध। देखो मतलब उन्होंने पूरी परिभाषा को बढ़िया तरीके से समझाया है, पूरी परिभाषा को समझाया। क्या समझाया? ये जो लिखा हुआ था विभाव, अनुभाव, है ना, संचारी भाव, वही व्याभिचारी को संचारी बोलते हैं, संचारी भाव, संयोग, निष्पत्ति, यही तो परिभाषा थी या नहीं थी? बोला बिल्कुल सर, यही तो परिभाषा थी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने पहले बताया विभाव के बारे में कि विभाव और स्थायी भाव के बीच संबंध क्या है, जनक जन्य। फिर बताया अनुभाव के बारे में, अनुभाव का स्थायी भाव संबंध क्या है, गमक गम्य। फिर बताया संचारी भाव के बारे में, स्थायी भाव संबंध क्या है, पोषक पोष्य। फिर बताया संयोग के बीच में, संयोग का अर्थ क्या है, उत्पाद्य और उत्पादक। अब उत्पाद्य क्या होता है? उत्पाद्य मतलब कोई वस्तु जो उत्पादित हुई है, इसीलिए तो उसे उत्पत्तिवाद कहा जाता है। और उत्पादक कौन होता है? उत्पादक वही कारण की बात आ गई, यानी करने वाला, इसको उत्पादित जो है वो करने वाला, यानी प्रोसेस ही क्या है, उत्पादक है, और उससे कोई चीज उत्पत्ति होती है किसी चीज की। तो संयोग में उत्पाद्य और उत्पादक का संबंध है। और लास्ट रहता है निष्पत्ति। तो भट्ट लोल्लट के अनुसार निष्पत्ति का अर्थ होता है उत्पत्ति। ये निष्पत्ति बोल रहे हैं मतलब इन सब का प्रोसेस जो चलता है उससे होती है उत्पत्ति, और इसीलिए इसका नाम क्या रख दिया, उत्पत्तिवाद रख दिया। बात समझे? तो बहुत इजी तरीके से मैं समझा रहा हूं, है ना, कि विभावानुभाव संयोग आदर्श निष्पत्ति की जो परिभाषा है उसमें मम्मट ने जब व्याख्या की, मतलब उसी बात का समर्थन भट्टना भट्टलोलट ने किया, और भट्टलोलट के बाद में मम्मट ने व्याख्या की, बोला ये जो अपना भट्टलोलट है ये क्या कहना क्या चाह रहा है, वो ये कहना चाह रहा है कि विभाव स्थायी भाव का संबंध जनकजन्य है, अनुभाव स्थायी भाव का संबंध गमक गम्य है, संचारी भाव स्थायी भाव का संबंध पोषक पोष्य है, संयोग का अर्थ उत्पाद्य और उत्पादक है, निष्पत्ति का मतलब है उत्पत्ति, किसी चीज की उत्पत्ति। समझ गए बात आप? अब आइए अगला, भट्ट लोल्लट के मत की। अब भट्ट लोल्लट ने तो वही बात कह दी ना जो किसने कही, एक तरह से भट्टनायक का समर्थन कर दिया। तो इसकी आलोचना करते हुए कहा गया कि भैया रस निष्पत्ति में वे सहृदय का कहीं उल्लेख ही नहीं करते। अरे आपने पूरी रस निष्पत्ति समझा दी, लेकिन सहृदय जिसके मन में रस उत्पन्न होता है, भाई ये रस किसकी है? मान लो आप क्लास देख रहे हो, अभी क्लास देख रहे हो, है ना, तो क्लास देखते समय आनंद उत्पन्न हो रहा है आपके मन में, आप क्या हो, दर्शक हो। तो जो दर्शक है, यानी दर्शक यानी आप सहृदय हो, सारे सहृदय होंगे तभी तो आपके अंदर आनंद की उत्पत्ति होगी। तो आप लोगों के चर्चा किए बिना, मतलब कोई टीचर क्लास पढ़ा रहा है, मान लो मैं क्लास पढ़ा रहा हूं, मेरे सामने सहृदय है ही नहीं, क्लास देखने वाला स्टूडेंट ही नहीं है, तो फिर मैं मतलब क्या है? क्लास का मतलब यह नहीं होता कि चार दीवारी, क्लास का मतलब होता है जहां स्टूडेंट और टीचर दोनों होते हैं। ठीक वैसे ही स्टूडेंट का महत्व है ना, तो आप नाटक का मंचन कर रहे हो, लेकिन नाटक का मंचन करते समय उसका आनंद लेने वाले की चर्चा ही नहीं कर रहे हो आप, उसका जो आनंद ले रहा है उसकी चर्चा कहां की आपने। तो ये आलोचना की। वास्तविकता यह है कि उन्होंने सहृदय का उल्लेख तो नहीं किया, किंतु उनका अभिप्राय यही था कि सहृदय ही, जो सहृदय व्यक्ति होता ना, वही राम आदि का अभिनय करने वाले पात्रों में मूल पात्रों का आरोप करता है। हाँ, अब इन्होंने क्या किया, बोला इन्होंने सहृदय की बात तो नहीं की, लेकिन यही क्या करता है, जो मूल पात्र होते हैं, मूल पात्र कौन से होते हैं, राम सीता जो हैं वो, इनमें क्या करता है, इनका आरोप, इनका आरोप करता है। आरोप किस पर करता है, ये करता है जो अभिनय पात्र, मैं उनको अभिनय पात्र बोलूंगा, जो अभिनय कर रहे हैं ना उन पात्रों पर करता है, आरोप करता है, और उन्हीं को क्या मान लेता है, इन्हीं को राम मान लेता है, इन्हीं को राम मान लेता है, है ना। तो अभिनय करने वालों के मूल पात्रों का आरोप करता है, और फिर इसी आरोपित पात्र में फिर, फिर ये क्या करता है, फिर इसी आरोपित से, इसी आरोपित पात्र से, पात्र, पात्र में रस खोजता है। क्या करता है, ये जो आरोपित पात्र है इसी को कृष्ण या राम या सीता या राधा समझकर क्या करता है, रस खोजता है, या रसानुभूति खोजता क्या है, बल्कि रस की अनुभूति करता है। क्या करता है, रस की अनुभूति करता है। समझ गए बात आप? तो इन्होंने सहृदय की चर्चा भले ही नहीं की है, लेकिन इन्होंने ये बताना है कि सर, सहृदय व्यक्ति होता है वही राम आदि मूल पात्रों का आरोप उस अभिनय करने वाले पात्र पर करता है और उसी से क्या ले लेता है। जैसे मैं आपको बताऊं, मान लो कभी अपने, कभी अपने आ, कोई मान लो प्रोग्राम करें जिस दिन आपका बहुत स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हो और भगवान करे मेरी मेहनत साकार हो, आपकी मेहनत साकार हो, और हम एक दिन बहुत बड़ा फंक्शन करें। उस फंक्शन में आ, जो है हम पहुंचे, सब बैठे हैं, उसमें आप में से कोई एक छात्र उठ के आए और छात्र उठ के आके आ, उस मेरी नकल करे। जैसे मान लो मेरी कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, तो उन चीज़ों की नकल करे, नकल करेंगे तब आप सब क्या करोगे, आप सहृदय हो, आप सहृदय हो, आप मेर, आपने मेरा आरोप किस पर कर दिया, उस नकल करने वाले पात्र पे कर दिया, है ना। मूल पात्र तो मैं हूं, उस पर आरोप कर दिया, और मुझे ही, उसे ही नरेंद्र दान मान के आप आनंद ले रहे हो कि हाँ बिल्कुल सर ऐसा कैसा ही करते हैं, और उसे ही नरेंद्र दान मान लेना ये, और फिर आप आनंद ले रहे हो, हंस रहे हो जोर जोर से, मजे आ रहे हैं आपको, ये क्या है, ये आप आनंद रसानुभूति कर रहे हो। तो सेम यही बात कह रहा है भट्ट लोल्लट कि मूल पात्रों का आरोप कर दिया जाता है अभिनय करने वालों पे, और फिर रसानुभूति करते हैं, उसी को यशोदा मान लेना, उसी को कृष्ण मान लेना, है ना। समझ गए बात आप?
तो इस तरह से ये है भट्ट लोल्लट का सिद्धांत। किंतु यह संभव नहीं, अल्लोसा आलोचना हो गई, किंतु यह संभव नहीं लगता क्योंकि रस ज्ञान गम्य न होकर आस्वादनीय होता है। बिल्कुल यार, एक बात सोचो, रस जो होता है आस्वादनीय होता है, मतलब इतना सहृदय के पास इतना समय थोड़ी होता है कि वो पहले उसका आरोप करेगा, आरोप कर दिया, हाँ अब इसको राम मानना है, फिर अपना आनंद लेना, ना ना ना, इतना वो नहीं करता। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जब तक रति भाव की अनुभूति सहृदय में नहीं होगी, मान लो जब देखो आपने देखा होगा जैसे कहीं भागवत वगैरह पाठ होते हैं, कहीं सत्संगें चलती है, वहां कुछ महिलाएं वगैरह होती हैं, वो मतलब इतनी मग्न हो जाती है, मतलब कोई प्रसंग सुन के आंखों से आंसू बहने लगते हैं, या कई बार कोई जो भजन चल रहा होता है उसमें खड़ी होकर नाचने लग जाती हैं, है ना। अर्थात उनमें ऐसा हो रहा है। वहीं कुछ ऐसे भी लोग बैठे होते हैं जो एकदम ऐसे देख रहे होते हैं, जैसे कई बार मूवी देखते समय कुछ तो आसपास बैठे होते हैं रोने लग जाते हैं, और कई होते हैं कि अच्छा एकदम जैसे देख रहे हैं, मतलब उनके कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। यानी कहने का मतलब उस पे एक पे फर्क पड़ रहा है, एक पे नहीं पड़ रहा है, एक्टिंग करने वाला सेम है, फिर ये दोनों में अलग-अलग क्यों हुआ, दोनों पर अलग-अलग प्रभाव कैसे पड़ा? इसका मतलब ये हुआ कि जब तक जो सहृदय होगा, सहृदय में रति भाव अगर नहीं होगा, मतलब रति का मतलब कोई भी भाव, कोई भी भाव नहीं होगा, तब तक वो श्रृंगार का, तब तक वो श्रृंगार की अनुभूति कैसे करेगा, अनुभूति कैसे करेगा? मैं इसको अलग उदाहरण से, मतलब कुल मिला के ये कहना चाहते हैं कि ये जो आरोप हुआ और फिर उसने आनंद ग्रहण किया, भाई साहब सबसे पहले खुद के अंदर भाव होंगे तब वो क्या करेगा, अनुभूति करेगा। वरना आ, मैंने मान लिया अच्छा ये ठीक है, ये राम बना हुआ है क्या, ओहो ठीक है ठीक है, अरे मजा नहीं आया, मतलब राम जी की एक्टिंग सही नहीं की, ये क्या है, रति भाव ही नहीं है, वो महसूस ही नहीं कर रहा, वो तो ज्ञान गम्य बातें कर रहा है कि नहीं नहीं एक्टिंग सही नहीं हुई, ये नहीं हुई, वो नहीं हुई, और इनमें रति भाव है। ठीक है सही, मान लो किसी में, मतलब जो स्थायी भाव पढ़ते हैं अपन, ठीक है, उसी तरह आप मान लो मान लो मान लो जैसे कोई आ, महिला है, उसमें अगर वात्सल्य नहीं होगा, अगर उसमें वात्सल्य नहीं होगा तो वो वत्सलता को महसूस कैसे करेगी, मुझे बताओ। मतलब कोई लेडी है, उसमें ममता, ममत्व भाव ही नहीं होगा, ममत्व भाव ही नहीं होगा, तो वो कृष्ण और यशोदा, कृष्ण और यशोदा का जो मंचन चल रहा है उसमें रसानुभूति कैसे करेगी? कहने का मतलब यह है कि श्रृंगार की अनुभूति किसी अन्य को देखकर ही नहीं कर सकता। कहने का मतलब यह है तब तक रति भाव अनुभूति सहृदय नहीं होगी तब तक। हाँ, कहने का मतलब यह है कि सहृदय में पहले तो भाव होना जरूरी है, जब वो भाव होगा तब वो अनुभूति करेगा। केवल ऐसा नहीं है कि वो आरोप कर देगा और आरोप करके वो अनुभूति कर लेगा, नहीं, ये ज्ञानगम्य चीज नहीं है, ये भावगम्य चीज है। समझ रहे हो बात आप? तो सहृदय में भावों का होना आवश्यक है, भावों का होना आवश्यक है। अभी तक आप फैसला मत करना कि रस क्या होता है, अभी तक तीन और पढ़ने हैं तब जाके फैसला होगा। तो सहृदय में भावों का होना आवश्यक है, भाव होंगे तो वो क्या करेगा, रसानुभूति करेगा। ये आज की क्लास है, तो उम्मीद करता हूं कुछ तो समझ आया होगा। जहां तक समझता हूं कुछ तो समझ आया होगा, क्योंकि मैं पढ़ाते समय मुझे खुद को भी पता चलता है कि मैंने काफी अच्छे तरीके से पढ़ाया है, कुछ कमी रख दी है। कमी रखता हूं तो मैं अगली क्लास में बताता हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको काफी कुछ समझ आया होगा। आज शायद, अ, जो फ्रेशर बच्चे हैं उनके लिए तो 50-60% से ऊपर समझ आया होगा, तो बहुत बड़ी बात मानता हूं कि मैं इतना समझाने में सक्षम हुआ हूं। तो बढ़िया लगी क्लास आनंद के साथ, और ठीक है, तो बस हाँ, आपको सूचना मिल गई होगी। अ, राखी के जस्ट बाद Telegram पे आपने देख लिया होगा, मैंने शेड्यूल डाल दिया था। राखी के जस्ट बाद हिंदी पॉइंट पर जो है टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है, और आपसे मेरा यही कहना है, संपूर्ण पाठ्यक्रम वाली टेस्ट सीरीज है उसको ले लें, ताकि 2-3 साल तक फालतू किसी भी ऐप पर जाकर आपको रो-, 2000-5000 रुपए बर्बाद करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आपको एक बार, भाई मैं करूँ आपने किसी और से ले लिया तो मुझसे मत लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस मेरी टेस्ट सीरीज है, लेकिन टेस्ट सीरीज है मेरी, कोई कोर्स नहीं है, कोर्स मेरा निःशुल्क रहेगा। और मेरे ऐप पर भी है ना, पहले 2nd Grade लो, फर्स्ट ग्रेड लो, फा-, फालतू पैसा बर्बाद करो, ऐसा मैं नहीं चाहता। स्टूडेंट का पैसा बर्बाद नहीं होना चाहिए, मेरा यही प्रयास है। इसीलिए मैं कह रहा हूं हिंदी पॉइंट ऐप पे एक संपूर्ण पाठ्यक्रम नाम से जो टेस्ट सीरीज है वो सबसे बेस्ट है, ताकि उसमें आपको चाहे पहले 2nd Grade आए, चाहे पहले फर्स्ट ग्रेड आए, चाहे पहले नेट आए, चाहे पहले रीट आए, आपको मतलब बार बार पैसे लगाने की जरूरत नहीं, उस एक में सब कुछ होगा। इंक्लूड एसआई भी अगर आ जाए तो भी आपके कंप्लीट होगी, एनवीएस, केवीएस कोई सी। हाँ, वैलिडिटी कब तक है संपूर्ण पाठ्यक्रम की, इसका मैंने एक टेस्ट सीरीज का वीडियो उसमें बता रखा है, यहां पर भी देख लेना, नीचे आ गया होगा डिस्क्रिप्शन में भी, ठीक है। तो उसकी वैलिडिटी है जब तक 2nd Grade और स्कूल व्याख्याता ये दोनों एग्जाम नहीं होते तब तक वो नहीं हटेगी, लेकिन ये दोनों हो गए उसके बाद हट जाएगी, यानी लास्ट वैलिडिटी इन दोनों एग्जामों तक है। और ये एग्जाम आप यूं मान लो अभी तक साल भर तक तो होने नहीं है, ये मान के चलो, ठीक है। तो खैर साल भर आज ही क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं तब से साल भर, ऐसा नहीं कोई बंदा इसे ला-, साल भर बाद देखे और कहे सर ने कहा था कि साल भर तक होना संभव नहीं है, ऐसा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास इससे भी अच्छी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, शुभ रात्रि। लाइक एंड शेयर करना मत भूला करो।